किस तरह से प्लेन रिहाइशी इलाके में तेजी से नीचे उतरने लगता है और फिर कुछी सेकेंड में प्लेन क्राश हो जाता है और वहाँ धुए का घुबार उठने लगता है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहा है सीसी टीवी तस्वीरे हम दिखा रहा है दरसल आज ही पाकिस्तान में एक यातरी विमान लांडिंग से ठीक पहले क्राश हो गया और रिहाइशी इलाके में जाकर यह क्राश हुआ है और कई घर इसके जद में भी आ गये थे बहत करीब यह एएपोर्ट के जब यह विमान क्राश हुआ और क्राश होने से इस हाथसे से ठीक पहले पाकिस्तान में उस पालिट ने एटीसी के साथ संपर्ग भी किया था और उसने वो एसो एस कॉल भी किया था जिसकी जानकारी और जो कुछ भी ब्योरा था वो न्यूस्टोड़ी और धराशाई हो जाता है यह विमान यह देखे आकाश से नीचे की तरफ आते हुए और रहाइशे इलाके में एपोर्ट के बेहत करीब जाकर एक आएक एंजिन फेल होने की वज़े से यह विमान पैसेंजर बस क्राश हो जाती है तस्वीर हम आपको दिखा रहा है दरसल च पाकिस्तान को तो सवाल यही उट रहा है पाकिस्तान के भीतर से दरसल उट रहा है कि क्या इस कबार की कीमत तो नहीं पाकिस्तान को उठानी पड़ गई इतने सारे पैसेंजर्स, क्र्यू मेंबर्स, 107 लोग कुल सवार थे भीतर और जहां पर जाकर यह क्राश हुआ है देखिए हम लगातार आपको बता रहा है घनी आबादी वाला यह पूरा इलाका था जो चश्मदीत थे वो भी यही कह रहते है कि फायर फाइटर्स को पहुच में बहुत वक्त लग गया क्योंकि संकरी गलिया थी जहां पर यह हादसा हुआ लांड होने के ठीक पहले विमान क्राश हो गया